स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। RRC SCR यानी साउथ सेंट्रल रेलवे सिकंदराबाद की तरफ से इकतालीस सौ तीन पोस्ट पे ITI पास आउट कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई हुई थी। इसमें कई डिवीजन का डीवी एंड ज्वाइनिंग स्टार्ट हो चुका है। उसी क्रम में कैंडिडेट्स वेट कर रहे थे लालागुडा का कि कब लालागुडा का ज्वाइनिंग जो है आएगा। तो अभी लालागुडा डिवीजन की तरफ से कैंडिडेट्स को मेल आने स्टार्ट हो चुके हैं एंड मेल के साथ साथ कुछ आपको डॉक्यूमेंट्स भी भेजे गए हैं जो कि इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है एंड आपको एक कॉन्ट्रैक्ट जो टर्म्स एंड कंडीशन रहेगी उसका पीडीएफ भी मेल किया गया है, जिसे आपको पूरा रीड आउट करके अगर आप उसे एक्सेप्ट कर रहे हैं तो उसमें एक डेट दी हुई है, उस डेट पे आपको जो भी फॉर्म आपको भेजे गए हैं उनको कंप्लीट करा के जाके रिपोर्ट करना है। तो देखेंगे कैसे आप उसको बनवा सकते हैं बिना मिस्टेक के एंड क्या-क्या गलती आपको नहीं करनी है। साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि कब आपको ज्वाइनिंग के लिए जाना है एंड अगर आप लोगों को भी एससीआर सिकंदराबाद की तरफ से मेल आया लालागुडा का तो आप लोग कमेंट सेक्शन में एक बार ज़रूर इन्फॉर्म कर दीजिएगा, जिससे जो और कैंडिडेट्स हैं वो आपके साथ एटलीस्ट जुड़ सकें, तालमेल बना सकें। साथ में ऐसी सभी अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए tech study ITI YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम पे भी आप जुड़ जाइएगा, जिससे आपको सभी तरह की अपडेट व इन्फॉर्मेशन हमेशा टेलीग्राम पे भी मिलती रहे। यहाँ पे करंट में आप देखेंगे कई सारी परमानेंट जॉब की और अच्छी अप्रेंटिसशिप आ चुकी है, जैसे नवल डॉकयार्ड विशाखापट्टनम जो अप्रेंटिस स्कूल है उसकी वैकेंसी आई है। सेल राउरकेला की फॉर्म भरे जा रहे हैं, टाटा मोटर्स के फॉर्म भरे जा रहे हैं, DGHS की एक वैकेंसी आई थी फील्ड वर्कर की, उसके भी फॉर्म भरे जा रहे हैं, सिलेबस का भी वीडियो आ चुका है। उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन की वैकेंसी आई है, तो जिसमें भी आप एलिजिबल उनको चेकआउट करके आप ज़रूर उसका फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा। अब यहाँ पे बात करें, ये आपका ज्वाइनिंग लेटर है जो chief workshop manager carriage workshop Lallaguda की तरफ से जारी किया गया है एंड इसमें आप देखेंगे आपका नाम, आईडी नंबर, कैटेगरी मिल जाएगी। इसके साथ यहाँ पे देखिए लिखा आप सेलेक्ट हुए कैसे, as a electrician in carriage workshop Lallaguda और स्टाइपेंडरी बेसिस आपको स्टाइपेंड मिलेगा हर महीने। आपकी जो ट्रेनिंग होगी ये कंडीशंस दी गई। देखिए सबसे पहली कंडीशन तो है आपको एक फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट वहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा गवर्नमेंट हॉस्पिटल से बनवा के। नोट करते जाइएगा जिससे आपसे कोई गलती ना हो। आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है, कास्ट सर्टिफिकेट होता है S C S T O B C W S, वो सबमिट करना पड़ेगा। अपना tenth I T I, date of birth का प्रूफ, ये सब कुछ देना होगा जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म में भरा था। Bring ten copies of passport size photo, अपनी दस पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको ले जानी होगी। In case certificate produce are found to be fake, आपकी ट्रेनिंग कैंसिल कर दी जाएगी, ठीक है। एंड जो आपको स्टाइपेंड मिला होगा उसे आपको वापस भी करना होगा। आपको एक साल की ट्रेनिंग होगी, इसके बाद आपका जो है एक यहाँ पे ट्रेड टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा एनसीवीटी के थ्रू, जो कि अब नहीं होता आईटीआई कैंडिडेट्स का, सिर्फ आपके सेशनल और प्रैक्टिकल के मार्क्स डिपार्टमेंट भरेगा, उसके बेसिस पे आपका यहाँ पे मार्कशीट जनरेट हो जाएगा।
रिपोर्ट कब करना कैंडिडेट्स को, इसकी यहाँ बात कर लें तो ये आपका एक लेटर का रेफरेंस दिया गया। यहाँ पे फिटर, पेंटर, इलेक्ट्रीशियन और एसी मैकेनिक को आठ हज़ार पचास रुपये, वेल्डर एंड मैकेनिक डीजल को सतहत्तर सौ रुपये स्टाइपेंड मिलेगा। आपको साथ में PAN card, bank account detail, ठीक है, जो फर्स्ट पेज होता है बैंक पासबुक का, वो आपको लेकर जाना होगा, अटैच करना होगा डॉक्यूमेंट्स के साथ। आपको अपने रहने खाने सबका अरेंजमेंट खुद से करना होगा। पेज नंबर दो पे जब आएंगे तो आपका जो अप्रेंटिसशिप रूल है उसके अकॉर्डिंग आप गवर्न किए जाएंगे टाइम टू टाइम। एक चीज़ यहाँ और दिया है, एक सर्टिफिकेट ऑफ करेक्टर है, ठीक है। आपको हेड ऑफ एजुकेशन इंस्टीट्यूशन जहाँ आपने, जहाँ से आपने आईटीआई की है वहाँ से आपको करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा के ले जाना है। एंड आइडेंटिटी सर्टिफिकेट दिया है, उसे भी जो अथॉरिटीज़ मेंशन है उनसे आपको बनवा के ले जाना है, ठीक है। अगर ये सर्टिफिकेट आप नहीं ले जाते तो आपकी वहाँ ज्वाइनिंग नहीं कराई जाएगी। कैसे बनवाना है उस पर भी हम लोग यहाँ बात करेंगे, ठीक है। अगला यहाँ पे यह है कि देखिए, before you are permitted to take up apprenticeship offered you, you should execute an agreement to complete the one year training. एक आपका कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा, उसके लिए यहाँ पे देखिए आपको एक एग्रीमेंट लेके जाना होगा। एग्रीमेंट फॉर्म जो भेजा गया उस पर आपको एक स्टाम्प, स्पेशल स्टाम्प चिपकाना होगा दस रुपये का। Blank agreement form is enclosed for getting the special adhesive stamp to be affixed. Aadhaar card of self, parent guardian and four witness to be enclosed. देखिए यहाँ लिखा है ना, ध्यान दीजिए, जो आप एग्रीमेंट बनवाएंगे स्टाम्प पेपर पे, ठीक है, उसमें जो स्टाम्प है वो आपको फिक्स करना है, आधार कार्ड अपना लगाना है, parents and guardian and four witness to be enclosed, उनमें पेरेंट्स, गार्जियन और चार जो है गवाह लगेंगे, उनका यहाँ पे आपका क्या होगा, आधार कार्ड इनक्लोज करना पड़ेगा। मतलब इनके भी आपको आधार कार्ड लगाने होंगे एंड अपना भी आधार कार्ड आपको उसके साथ लगाना होगा, ठीक है। अगला यहाँ पे है कि अगर आप ट्रेनिंग किसी रीजन से क्या करते हैं, डिसकंटिन्यू करते हैं, तो आपको जो भी ट्रेनिंग कॉस्ट है वो आपको वहाँ पे रिफ़ंड करनी पड़ेगी अगर आप एक साल के पहले छोड़ते हैं तो। इसलिए यहाँ पे पहले से ये चीज़ें लिख दी गई हैं। एंड एक और यहाँ पे कंडीशन दी गई है, you are advise to log in to apprenticeship portal, उस पर आपको लॉग इन करना है, कंप्लीट रजिस्ट्रेशन कर लेना है, ठीक है। जो भी आपका अल्फ़ा न्यूमेरिक रजिस्ट्रेशन नंबर है उसे आपको रजिस्ट्रेशन पोर्टल से जाके इस्टेब्लिशमेंट में आपको कैरेज वर्कशॉप लालागुडा सर्च करना है और वहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। अप्लाई कर देना है। उसके साथ साथ आपको उसको प्रिंट आउट भी ले लेना प्रोफाइल का और वहाँ पे आपको जमा करना होगा। अगर आप ये नहीं भी कर पाते, किसी रीजन से नहीं शो होता, तो ये वहाँ पे भी आपका करवा दिया जाता है एंड आपको फिर वहाँ पे थोड़ा भाग दौड़ करके प्रिंट आपको करवाना पड़ेगा। अगर ये सारी टर्म्स एंड कंडीशन आप यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहे हैं तो उस केस में आपको 12 दिसंबर 2023 के पहले, यहाँ देखिए लिखा ना ऑन आर बिफोर, या तो 12 दिसंबर को या 12 दिसंबर से पहले आप वहाँ पे क्या करेंगे, जाके रिपोर्ट कर देंगे। अगर आप रिपोर्ट नहीं करते हैं तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे कैंसिल माना जाएगा, ठीक है। तो 12 दिसंबर 2023 ज्वाइनिंग है वहाँ पे, उसके पहले भी आप पहुँच सकते हैं। तो आप आठ को, सात को, जिस हिसाब से आपको टिकट मिले अपने अरेंजमेंट के साथ आप चले जाइए। यहाँ तक अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट करिएगा, हम वहाँ पे क्लियर करेंगे। अब देखते हैं आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या बनवाने हैं। तो देखिए डॉक्यूमेंट्स में आपको ये मेल आया है। पहला है देखिए, the agreement should be drawn up on non judicial stamp paper of proper value. तो यहाँ पे आप चले जाएंगे जहाँ पे आपका बनता है, जहाँ नोटरी बनती है, जहाँ पे स्टाम्प पेपर बिकते हैं, उनसे आप बात करेंगे कि अप्रेंटिसशिप का कॉन्ट्रैक्ट है, इसे हमें जो है यहाँ पे बनवाना है। तो ये जो पोर्शन होगा ना, इसी का प्रिंट आउट आपको लेके जाना होगा, ठीक है। नीचे जो पोर्शन दिया ना, ये पूरा आपको उस पर प्रिंट कराना होगा, आपको इसे फिल करना होगा। यहाँ पे आपको दस रुपये का स्पेशल एडहेसिव, ठीक है, स्टाम्प लगाना होगा। अब इसमें क्या फिल करना होगा देख लीजिए। देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जो चीज़ ना समझ आए आप स्टाम्प पेपर ले लीजिएगा। जो चीज़ इसमें जैसे हम बता दे रहे हैं, फिर भी अगर जो चीज़ में आपको डाउट लगे उसे आप खाली छोड़ दीजिएगा। स्टाम्प पेपर रहेगा तो वहाँ पे वो लोग उसको भरवा देंगे, बाकी काम अपने एंड वाला आप यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ जैसे देखिए सबसे पहले यहाँ डेट रहेगी इन बिटवीन। अब यहाँ देखिए क्या है, ऑफ 2023 बिटवीन, बिटवीन यहाँ आपका नाम होगा, सन ऑफ यहाँ पे आपके पापा का नाम रहेगा, रिजाइडिंग एट यहाँ पे एड्रेस रहेगा, ठीक है। Referred as the trainee of the first part and यहाँ ये क्या रहेंगे, फादर या गार्जियन जो होंगे वो होंगे आपके सेकंड पार्ट। तो यहाँ पे आप मान लीजिए लिख देंगे फादर, ठीक है, and father acting by and through, ठीक है, railway administration of third part, इसको आप लोग छोड़ दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे RRC SCR Lallaguda जो उनको लिखना होगा वो भरवा लेंगे आपसे बाद में। अपना नाम, पापा का नाम, एड्रेस आप यहाँ पे लिख दीजिएगा, बाकी चीज़ें आप ब्लैंक छोड़ दीजिएगा। वहाँ पे जो आपसे कहा जाए आप उसको भर सकते हैं आसानी से, कोई इशू नहीं होगा, आप पेन से भर सकते हैं इसे। इसके बाद देखिए यहाँ बाकी चीज़ें खाली यहाँ पे प्रिंट हैं, उसमें आपको कुछ नहीं करना है। अब ये है these presents witnesses and parties hereto respectively agree as follows. अब ये कुछ रूल दिए गए हैं जिसमें यहाँ क्या होगा, यहाँ पहले तो डेट आपकी पड़ जाएगी, ज्वाइनिंग डेट वही लोग डालेंगे कब से है, एंड यहाँ पे आपका फाइनल डेट पड़ेगा कब तक आप करेंगे, ठीक है। वन ईयर का अप्रेंटिसशिप होगा। बाकी सारी कंडीशन जो आपको समझाई गई यहाँ पे लिखी हुई है कि आप इस टाइप छोड़ेंगे ट्रेनिंग तब क्या होगा, इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। जब इसे आप रीड आउट कर लेंगे, अब नीचे यहाँ बारी आ जाएगी विटनेसेस की, ठीक है। इसमें अब जो विटनेस होंगे, पहला यहाँ देखिए विटनेस साइन आधार नंबर। अब यहाँ विटनेस का एक साइन कराना है, आधार नंबर, फिर विटनेस साइन आधार नंबर, चार विटनेस टोटल होने चाहिए। या आपके आस पड़ोस के लोग हो सकते हैं, कोई इनका इशू नहीं है। विटनेस जो है आपके आस पड़ोस के लोग भी हो सकते हैं। विटनेस मतलब जस्ट वो गवाही देंगे कि हाँ आप ये टर्म्स एंड कंडीशन वो भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, अगर आप कुछ भी गलत करते हैं तो इनसे भी पूछताछ हो सकती है। तो ये एक जस्ट प्रोसेस है जो फॉलो किया जाता है, फॉर्मेलिटीज़ हैं। यहाँ पे signature of the first part, अब यहाँ आपका साइन होगा, ठीक है, आपका भी आधार कार्ड लगेगा। Signature of the second part, यहाँ आपके पापा या गार्जियन का साइन होगा, इनका आधार कार्ड लगेगा। एक दो तीन चार आधार कार्ड लगेंगे, पाँच एंड छः, टोटल छः आधार कार्ड इसके साथ आपके अटैच होंगे, मतलब उनकी फ़ोटोकॉपी। उन पे भी आप क्या करेंगे, जिनका आधार कार्ड हो उनसे उसको सेल्फ अटेस्ट करा दीजिएगा। ये आपका पहला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। इस चीज़ का आपको जुडिशियल स्टाम्प पे प्रिंट कराना है, दस रुपये का स्टेपल स्पेशल यहाँ पे स्टाम्प लगाना है, आजकल निकल आता है ऑनलाइन भी। इसके बाद आपका यहाँ पे आधार कार्ड और विटनेस का साइन होना है, या आधार कार्ड छः अटैच होने हैं। फिर आपका ये देखिए क्या है, ये मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रोफार्मा है, इसे आपको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाके बनवा लेना है। इसका प्रिंट आउट लेके जाएंगे, बन जाएगा। यहाँ अपना एक फ़ोटो चिपका लीजिएगा, बहुत ही सिंपल सा है, आप भर के ले जाएंगे, वहाँ पे साइन वगैरह आपका हो जाएगा। एक डिक्लेरेशन देना है आपको, अपना नाम, पापा का नाम, आईडी number, serial number, trade आपको यहाँ लिखना है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो अप्रेंटिसशिप वाला वो यहाँ पे लिखना है। इसके बाद आप यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देंगे, पूरा नाम लिख के, नाम लिख के उसके ऊपर सिग्नेचर किया जाता है, हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद है सर्टिफिकेट ऑफ करेक्टर। अब एक करेक्टर सर्टिफिकेट जो आप अपने आईटीआई के प्रिंसिपल से बनवा लीजिएगा, ठीक है। ये एक करेक्टर सर्टिफिकेट है जिसको आप क्या करेंगे, आईटीआई के प्रिंसिपल से, यहाँ देखिए लिखा है ना, to be signed by the head of educational institution last attended by the candidate. अब अगर आपने आईटीआई किया, उसके बाद मान लीजिए कुछ और पढ़ाई कर रहे हैं तो वहाँ से नहीं तो आप आईटीआई के प्रिंसिपल से जाके इसको करवा लेंगे, हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगी। एक और आइडेंटिटी सर्टिफिकेट है, ठीक है। इसे आप क्या करेंगे, इसे आप किसी भी गेस्टेड ऑफिसर से बनवा सकते हैं। ये सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के गेस्टेड ऑफिसर हों, कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेटिव हो, उनसे आप बनवा सकते हैं, ठीक है। सब डिविजनल जो एसडीएम ऑफिस होता है वहाँ से बनवा सकते हैं, तहसीलदार से बनवा सकते हैं, प्रिंसिपल या हेडमास्टर कोई आपके इंटर कॉलेज के जो प्रिंसिपल हों जहाँ आपने टेंथ पढ़ा हो उनसे बनवा सकते हैं, जो आपके ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर होते हैं बीडीओ उनसे बनवा सकते हैं, या जो पंचायत इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर्स होते हैं उनसे बनवा सकते हैं, ठीक है। दो करेक्टर सर्टिफिकेट ले जाना है, एक आइडेंटिटी सर्टिफिकेट यहाँ से और एक करेक्टर सर्टिफिकेट अपने लास्ट इंस्टीट्यूट से। ये दो चीज़ें हो गई आपकी। अब आता है कास्ट सर्टिफिकेट। ये आपने अगर अभी तक सेंट्रल गवर्नमेंट के फॉर्मेट का नहीं बनवाया तो इसे बनवा के ज़रूर ले जाइएगा, नहीं तो आप वहाँ परेशानी में पड़ सकते हैं। ये है ईडब्ल्यूएस वालों का फॉर्मेट, इसको आप बनवा लीजिएगा इस फॉर्मेट में, अगर पहले से है तो नया बनवाने की ज़रूरत नहीं है। ये एक बायोडेटा है, यहाँ पे आपको अपना फॉर्म फ़ोटो फिक्स करना है, नाम, पापा का नाम, मम्मी का नाम, सब कुछ इसको फिल करना है कंप्लीट। एंड इसी के साथ आपको बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो अटैच कर देने हैं और आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। इनके साथ आपको Aadhaar card, PAN card, bank passbook, दसवीं की marksheet, ITI certificate, caste certificate और जो ऑफिस ऑर्डर की दो कॉपी है वो, इतनी चीज़ें आपको एक साथ लगानी होगी इस फॉर्म के पीछे। एंड बाकी सब विटनेस के आधार कार्ड वगैरह आपने पहले से लगा रखे हैं, इसी के बिहाफ पे आपकी वहाँ ज्वाइनिंग होगी। अभी भी अगर आपको कोई डाउट रह गया है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, या आप चाहें तो हमें मेल पे लिख भी सकते हैं, tech study I T I at the rate Gmail dot com पर अगर आप मेल करते हैं तो हम आप सबका रिप्लाई ज़रूर करते हैं। या सबसे अच्छा तरीका होगा आप लोग टेलीग्राम पे जुड़िए, वहाँ पे आप किसी भी पोस्ट पे कमेंट कर सकते हैं। आईटीआई स्टडी हेल्प की कम्युनिटी है, वहाँ जुड़ के आप मैसेज कर सकते हैं, जिससे हम तक आपकी बात पहुँच जाया करेगी। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।